नमस्कार, मैं भाग्यश्री। BICN NEWS के बिजनेस समाचार में आप सभी का स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले आइए डालते एक नजर आज की सुर्खियों पर। डिमांड से अधिक आ रहा सेब विविध स्थानों पर बिक रहा अस्सी रुपए प्रति किलो। आरबीआई से अक्टूबर में मिल सकती है मंजूरी, आरबीआई ने मांगा बैड बैंक का लाइसेंस। बैंकरों और आयातकों की डॉलर बिकवाली की बदौलत आज अंतर बैंकिंग मुद्रा बाजार में रुपया अठारह पैसे मजबूत होकर चौरात्तर दशमलव बाईस रुपए प्रति डॉलर पर पहुंच गया। पिछले सत्र में रुपया चौरात्तर दशमलव चालीस रुपए प्रति डॉलर पर रहा था। रुपया आज 12 पैसे की मजबूती के साथ चौरात्तर दशमलव अट्ठाईस रुपए प्रति डॉलर पर खुला और कारोबार के दौरान चौरात्तर दशमलव इकतीस रुपए प्रति डॉलर के उच्चतम स्तर पर पहुंचा। इस दौरान यह चौरात्तर दशमलव बाईस रुपए प्रति डॉलर के न्यूनतम स्तर तक भी आया है। अंत में यह पिछले दिवस के मुकाबले अठारह पैसे की मजबूती के साथ चौरात्तर दशमलव बाईस रुपए प्रति डॉलर पर रहा। Bureau report, BCN news. Indian bank association IBA ने छह हजार करोड़ रुपए की राष्ट्रीय संपत्ति पुनर्गठन कंपनी लिमिटेड एनएआरसीएल का बैड बैंक के लाइसेंस के लिए रिजर्व बैंक के पास आवेदन किया है। कंपनी पंजीयक आरओसी के पास पंजीकरण के बाद एनआरसीएल का गठन पिछले महीने हुआ था। सूत्रों ने बताया कि 100 करोड़ रुपए की शुरुआती पूंजी जुटाने तथा अन्य कानूनी औपचारिकताओं को पूरा करने के बाद कंपनी ने संपत्ति पुनर्गठन कारोबार का लाइसेंस लेने के लिए रिजर्व बैंक के पास आवेदन किया है। रिजर्व बैंक ने 2017 में पूंजी की जरूरत को पूर्व के 2 करोड़ रुपए से बढ़ाकर 100 करोड़ रुपए कर दिया था। डूबे कर्ज को खरीदने के लिए अधिक नकदी की जरूरत को देखते हुए रिजर्व बैंक ने यह कदम उठाया था। सूत्रों ने कहा है कि इस तरह के कारोबार के लिए लाइसेंस देने को रिजर्व बैंक की अपनी प्रक्रिया है। नियामक से इसका लाइसेंस लेने में कुछ सप्ताह का समय लग सकता है। Bureau report, BCN news. Kalamna market के फूड यार्ड में डिमांड से अधिक सेब की आवक हो रही है। शहर में रोज मात्र दो से तीन गाड़ी की खपत होती है, लेकिन इस समय मार्केट में रोज दस गाड़ी सेब हिमाचल से आ रहा है। इसके चलते इसके भाव शहर के स्थानीय बाजारों में अस्सी से सौ रुपए प्रति किलो पर आ गए। सेब की इतनी अधिक आवक होने के चलते सड़क किनारे व्यापारी इसका ढेर लगाकर बैठे नजर आ रहे हैं। हिमाचल की तुलना में फॉरेन का रॉयल गाला क्वालिटी का सेब अभी भी महंगा ही बिक रहा है। यह थोक मार्केट में अभी दो सौ रुपए और चिल्लर में दो सौ तीस रुपए प्रति किलो तक चल रहा है। इसकी दो गाड़ी की आवक शुरू है। Bureau report, BCN news. IT, telecom, banking, वित्त और एनर्जी समूह में हुई लिवाली के बल पर शेयर बाजार गिरावट से उबरते हुए सोमवार को बढ़त बनाने में सफल रहा, जिससे बीएसई का तीस शेयरों वाला संवेदी सूचकांक सेंसेक्स दो छब्बीस दशमलव सैतालीस अंक बढ़कर पचपन हजार पाँच सौ पचपन दशमलव उनासी अंक पर और नेशनल स्टॉक एक्सचेंज एनएसई का निफ्टी पैंतालीस दशमलव पंचानवे अंक चढ़कर सोलह हजार चार सौ छियानवे दशमलव पैंतालीस अंक पर रहा। दिग्गज कंपनियों में जहां लिवाली देखी गई, वहीं छोटी और मझौली कंपनियों में तीव्र मुनाफा वसूली देखी गई, जिससे सेंसेक्स की तेजी पर कुछ हद तक अंकुश भी लगा। बीएसई का मिड कैप शून्य दशमलव नब्बे प्रतिशत टूटकर बाईस हजार चार सौ पचहत्तर दशमलव तीस अंक पर और स्मॉल कैप एक दशमलव पचपन प्रतिशत गिरकर पच्चीस हजार तीन सौ अट्ठावन दशमलव शून्य दो अंक पर रहा। बीएसई में शामिल समूह में से अधिकांश गिरावट में रहा। बढ़त में रहने वालों में आईटी एक दशमलव सोलह प्रतिशत, टेक एक दशमलव छब्बीस प्रतिशत, टेलीकॉम शून्य दशमलव उनबे प्रतिशत, एनर्जी शून्य दशमलव बासठ प्रतिशत, बैंकिंग शून्य दशमलव सत्ताईस प्रतिशत और वित्त शून्य दशमलव सोलह प्रतिशत शामिल है। गिरावट में रहने वालों में बेसिक मटेरियल्स एक दशमलव बावन प्रतिशत, इंडस्ट्रियल एक दशमलव अठारह प्रतिशत प्रमुख रूप से शामिल है। बीएसई में कुल तीन हजार तीन सौ तिरानवे कंपनियों में कारोबार हुआ। Bureau report, BCN news.
Honda cars India limited HCIL ने अपने ग्राहकों को वाहन खरीदने के लिए वित्त पोषण की सुविधा उपलब्ध कराने के लिए केनरा बैंक के साथ हाथ मिलाया है।
कंपनी ने बयान में कहा कि इस भागीदारी के तहत केनरा बैंक से एमएच, सिटी, जैज और डब्ल्यू आर वी मॉडलों की खरीद के लिए आसानी से कार लोन उपलब्ध हो सकेगा। कंपनी ने कहा कि इस त्योहारी सीजन के लिए वाहन खरीदारी को और आकर्षक बनाने के लिए विशेष योजनाओं की भी पेशकश की गई है। Bureau report, BCN news.
खबरें समाप्त करने से पहले आइए डालते एक नजर आज की सुर्खियों पर।
डिमांड से अधिक आ रहा सेब विविध स्थानों पर बिक रहा अस्सी रुपए प्रति किलो। आरबीआई से अक्टूबर में मिल सकती है मंजूरी, आरबीआई ने मांगा बैड बैंक का लाइसेंस।
बिजनेस समाचार में फिलहाल इतना ही। ऐसे अन्य खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए INBCN NEWS. नमस्कार।